शिव समार है मुझ मैं और मैं शुन्य हो रहा हूँ अंतराष्टिय पगड़ी दिवस के रूप में मनाया गया तो दोस्तो इंटराष्टिय पगड़ी दिवस इंटराष्टिय पगड़ी दिवस के रूप में मनाया जाता है 2004 से यह दिवस मनाया जा रहा है अंतराष्टिय पगड़ी दिवस तो दोस्तो हाली में 13 अपरेल को अंतरास्टिय पगड़ी दिवस के रूप में मनाया गया दोस्तो नक्स पहलते हैं तो दोस्तो हाली में 13 अपरेल को ही सियाचिन दिवस के रूप में मनाया गया तो 38 साल सियाचिन दिवस 13 अपरेल 2022 को मनाया गया दोस्तो तो दोस्तो यह दिन आपरेशन मेगदूत के तहद भारतिय सेना के सास की समरुती में हर साल 13 अपरेल को सियाचिन दिवस के रूप में मनाया जाता है तो 38 साल पहले सियाचिन की बरफीली पहाड़ी पर कबजा करने के लिए आपरेशन मेगदूत चुरू किया गया था और इसी आपरेशन मेगदूत में जिन जवानों ने अपनी जान गवाई उनकी ही आद में उनको ही स्रदान जली समर्पित करते हुए यह 13 अपरेल को सियाचिन दिवस के रूप में परेल को अपने 2 जिवस मनाए अन्तराष्य पकड़े जिवस और 38 स्वासी आचिन दिवस और दोस्तो इपरेल माह के सारे के सारे important डेज आपके साथ साज़ा करता हूँ एक अपरेल को उतकल जिवस मनाया एक से साथ अपरेल को prevention of blindness विक मनाया दुया अपरील को वर्ड ऑटीजम अवर्णाइस डेई, इंटरनेशनल बाल पुस्टतक दिवर्ज चार pegar अंधराश्ट्रीय खाण जाग रुखता, और खाण कारिये में संहता दिवर्ज और पाज़ अप्रेऍल को नैशनल मेरे टेम डेई, International Day of Conscience यानि कि अंदराश्टिय अंतरात्मा दिवर्ज 6 अपरिल को International Sports Day for Development and Peace 7 अपरिल को World Health Day 8 अपरिल को The Army Ordinance Corps का 247 वास्ताबना दिवस मनाया 9 अपरिल को CRP of Shoreya दिवस मनाया 10 अपरिल को World Homeopathy Day 11 अपरिल को World Parkinson Day National Safe Motherhood Day 12 अपरिल को World Parkinson Day के रूप में मनाया जाता है दोस्तो तो दोस्तो हाली में 13 अपरिल को 2 दिवस मनाया गए अंदराश्टे पकड़ी दिवस International टर्बंडे और 38 वासिया चिन दिवस अपनने 13 अपरिल 2022 के रूप में मनाया गया दोस्तो नेक्स पहलते हैं तो दोस्तो आली में पहला खेलो इंडिया National Ranking Woman Archeri यानी की तिरंदाजी टुर्नामेंट का आयो जन जमशितपूर जारखन में किया गया तो दोस्तो जारखन जमशितपूर में पहला खेलो इंडिया National Ranking Woman Archeri तिरंजार जी ट्रोर्णामेंट का इजन किया गया यहा ट्रोर्णामेंट कॉम्पेटिशन 6 फेजिस्ट में होगी दोस्तो चे फेजिस्ट में होगी दोस्तो यह shopping competition इसका पहला फेज अभी जम्शित्पूर में शुरू हुआ दोस्तो और दोस्तो हाली में पहला खेलो इंडिया नैशनल रैंकिंग वोमन्स आरचरी तिरंदाजी ट्रूनामेंट का आयोजन जारकन के जम्शित्पूर में किया गया यह इसका पहला फेज है दोस्तो और दोस् अली में पहला खेलो इंडिया नैशनल रैंकिंग वोमन्स आरचरी तिरंदाजी ट्रूनामेंट का यह जारकन के जम्शित्पूर में शहर में शुरू किया गया दोस्तो और दोस्तो और दोस्तो नव जून दोजार बाईस को ईवाइ वर्ड ऑन्ट्रोप्रूनर आप दे य नायर जी और दोस्तो इनको ही 2019 में स्टार्ट अप की श्रेनी में एवाइ आंध्रोप्रूनर आप दे यर भी आवर्ड में दोस्तो और दोस्तो अभी हुरून रिचे सेल्फ मेड वूमन रैंकिंग्स में फालगूनी नायर जी दस्वेस्तान पे थी अभी 64 ग्रैमी इसका नाम रखा गया था अकलरफुल वर्ड इस अल्बम के लिए 64 ग्रैमी आवाड जी था और दोस्तो अलिमें आरिफा जोहरी जी को चमैली देवी जेहन पुरसकार से समानित किया गया हाली में विरोध शर्मा जी को डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए वह यक्तिक कैटे हैं तो दोस्तों आलिमें युनाटेड नेशन ने हैदराबाद और मुंबई इन दो शहरों को ट्री सिटी आफ दे वर्ल्ड के रुप में माननेता दे दी तो युनाटेड नेशन के फूड एग्रिकल्चर और और अर्बर फाउंडेशन द्वारा हैदराबाद और को और दोजार बीस में हैदराबाद को ट्री सिटी आफ दे वर्ल्ड के रुप में चुना गया अभी भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम हैदराबाद में शुरू किया और दोस्तों आलिमें स्टेच्चु आफ एक्विलिटी का उद्गाटन भी हैदराबाद में हुआ संतर आमानुजाचारिया जी की दोस्तों स्टेच्चु एदोस्तों स्टेच्चु आफ एक्विलिटी मतलब और अभी माइक्रोसॉफ्ट ने सबसे बड़ा डेटा सेंटर स्थापित करने की घोशना हैदराबाद में की गई और देश का पहला पुर्न स्वामित वह पुर् दोस्तों आली में युनाटेट नेशन ने हिदराबाद शहर और मुंबई शहर को ट्री सिटी अफ दे वल्ड के रूप में माननेता दे दी है दोस्तों नेक्स पहलते हैं तो दोस्तों आली में जैशाहाजी को आई सी सी क्रिकेट समिती के सदस्य बोर्ड प्रतिनिती के के खिलाडी है उनको पूर्व खिलाडी प्रतिनिती नियुक्त किया गया है फिर से एक बार और दोस्तों आली में हमारे विदेश सचिव के रूप में विश्वास पटेल जी को नेशनल पेमिन काउंसिल आफ इंडिया के अद्दक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था नियुक्त किया गया है दोस्तों इस पहलते हैं तो दोस्तों अली में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल ने दोजार इकिस के लिए दुनिया के टॉप 10 बिजियस्ट एयरपोर्ट की लिस्ट जारी किया भी उसमें अटलांटा इंटरनेशनल एयरपोर्ट सबसे शिर्श विस इंटरनेशनल एयरलाइन यह पहली ऐसी एयरलाइन बन गई जो कि सौर इंदन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन बन गई और दोस्तों आली में सिविल एवियेशन फिल्ड में एशिया का सबसे बड़ा कारेकरम विंक्स 2022 का योजन हैदराबाद के बेगंपेट एय आप शब रहुल भाटियाजी बन गए तो दोस्तों आली में एयरपोर्ट कांसिल इंटरनेशनल ने दोजार रिकिस के लिए दुनिया के टॉप 10 बिजियस्ट एयरपोर्ट की लिस्ट में यूईस का अटलांटा इंटरनेशनल एयरपोर्ट सबसे टॉप फेश रिशुपे तो दोस्तो अली में T20 क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले दूसरे भारतिय रोहिच चर्माजी बन गए तो मुंबई हिंडियन्स के कप्तान रोहिच चर्माजी अभी T20 क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले दूसरे भारतिय खिलाडी बने अभी M.I. की मैच थी दोस्तों गेंग से लेवन पंजब के साथ तो उसी मैच में उन्होंने यह उपलब दियासिल की और अपने 10,000 रन पुरे स्टाइल में कंप्लेट किये जो कि कगी सो रबाडा जी की गेंद पेच छपका मार कर इन्होंने टी-20 क्रिकेट में 10,000 रन अपने पूरे कर लिए तो विराट कोहली के बाड़ टी-20 में 10,000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए भारतिय खिलाड़ी रोहित शर्मा और इस 2022 का पंदरवा आई-पियल एडिशन है जो कि टाटा आई-पियल के नम से जाना जाता है इस बार ट आई-टी-मदरास ने भारत का पहला स्वदेशी इंडिजिनियस पॉली सेंट्रिक प्रोस्थेटिक नी यानि की घुटने का अनावरन किया तो आई-पियल का नावरन किया लांच किया हजारों विकलांगों की जीवन शैली में सुधार और खुशिया लाने के लिए आई- आईएटी मदरास के सैंटिस्टों ने भारत का पहला स्वदेशी इंडिजीनियस पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक नहीं का नावरन किया और दोस्तों हाली में आईएटी मदरास ने स्वदेशी मोटर चलित विल्चेर बनाया गया था जिसका नाम रखा गया था नियो बोल और हाली में IIT कानपूर ने एक बायो डेग्रीडेबल नैनो बार्टिकल बनाया और IIT कानपूर में ही प्रतान मंत्री जी ने ब्लोकचेन आदारे डिजिटल डेग्री का अनावरन किया और हाली में IIT रोपडर ने दुनिया का पहला प्लांट बेस्ट एयर प्यूरिफायर ज पधैशी पॉलीसेंट्रिक प्रोस्टेटिक ने ने का अनावरन किया तो दोस्तो आढली में भारत और यूएस देश के बीच में टू-प्लस टु टॉक्स का YOU जण किया गया्थ ने विधेश मंत्री मिनिस्टर जाएंगे और दू-जचे रहेंगे तो इस भारत के तपहार भाग लिया हमारे विदेश मंतरी है एस जे शंकर और हमारे डिफेंस पिनिस्टर है राजनाथ सिंग जी और यहाँ टू प्लस टू टू टॉक्स भारत कौड़ देशों के साथ करता है और उस्टलिया यूएस जपान और उस्टलिया और दोस्तो रशिया यहाँ एक मात्र दे भारत की ग्रोथ रहे गानुमान लगा है नुख बैंक में का हैंनुमान लगा पहले भार्थिय खिलाडी बन गए to गुच्रा टाइटंस की कफटान हरदिख पांडऻ जी अब आईपेल के इत्यास में सबसे 40 चखके लगाने के लाई प्हहले भार्थिय खिलाड़ी बन गया उन्हों नहों ने 607 बाल किया ट हिलकर सब्सक्राइब खिलाडी upfront के लाई पा सो चक्के लगाए है जो कि भारतिय द्वारा सबसे टॉप मुस्ट है सबसे टॉप पे है और दोस्तों दुनिया में दुसरे नंबर पे क्रिस के लिए उन्होंने 943 यानि की 943 बॉल्स खेल कर सो चक्के लगाए थे तो दोस्तों आली में IPL इतियास में सबसे टेज सो चक्के लगाने वाले पहले भारतिय खिलाडी अर्दिक पंडेजी बन गए है तो दोस्तों यहाँ थे 14 अपरेल 2022 के मातो पुर्णा करंड़ अपेर साचे बनके अपड़ चेरी तिरंदाजी टुर्णामिन का होजन जारकन की जमशेदपूर में किया गया हाली में फाल गुनी नायर जी को EUI Entrepreneur of the Year Awards से समानित किया जाएगा नौजुन 2022 को हाली में United Nation ने एदराबाद और मुंबई शहर को ट्री City of the World के रूप में माननेता दे दी हाली में BCCI के परते ने दी के रूप में नियुक्त किया गया हाली में Airport Council International ने दोजार एकिस के लिए दुनिया के टॉप टेन बिजियस्ट एयर पोर्ट की लिस्ट में Atlanta International Airport जो की USA का है वह सबसे टॉप पे शिर्षप है हाली में T20 Cricket में 10,000 रन बनाने वाले दुसरे भारतियों किलाडी रोज़ शर्माजी बन गये हाली में IIT मदरा से ने भारत का पहला स्वदेशी इंडिजिनियस पॉली सेंट्रिक प्रोस्थेटिक निकाना औरन किया हाली में भारत और यूएज देश के बीच में 2 प्लस 2 टॉक्स का आयोजन किया गया हाली में World Bank ने पिनेंशियल एर 2022 से इ आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगे अगर पसंद आया होगे तो दोस्तो लाइक करते जिए कमेंट करते जिए और दोस्तो ऐसे ही डे टुडेoh से उनकी रिविजन क्लासे और जन्रल नौलेज क्लासे पाने के लिए गरुबाइ के 440 वर्ड करंड अफेर स्चानल को फ